हेलो अब्रीवन वेलकम बैक तो माई यूटीब चैनल तो आज हम आपके लिए लेकर आये हैं हाइप्रिडाइजेशन काल्कुलेट करने का एकदम आसान तरीका तो इसके लिए आपको चार बाते हाद रखनी पड़ेंगी सबसे पहला चीज जो भी एलमेंट गीवन होगा उस करोगे डिएंट अगर जब आप डिविजन करते हो तो वहां पर रिमेंड़ बचता है तो उस रिमेंडर को तूस अडिवाइड करोगे और इसे एड़ कर दोगे फॉथ पॉइंट इस अगर पॉजितिव चआर्ज है तो आप उसे नेगेटी चार्ज में लिखोगी अगर पॉजिटिव चार्ज में लिखोगे यह चार बात आपको ध्यान में रखना है देन नेक्स्ट अब यहां पर जो भी एल्मेंट होगा उनका वैलेंस इलेक्टान आप कैसे आद रखोगी सो देखिए यह ग्रूप वन तो ग्रूप वन में जितने भी एल्मेंट प्रेजेंट ह वal जोड़िया ता है इस गुआप वादेनिल में दनेलमेंनल सर्फ का उल्मेंट होता है थ्री फोर देन गूप 15 का वैलेंस अलेक्टान होता है फाइव ग्रूप 16-10 चन और गूप 18 में जो एल्मेंट होते हैं उनका वैलेंस इप्रण में तर्हां मे रकिए एट इतना ही hybridization, so first compound ले लेते हम CO2, अब यहाँ पर देखिए, यह जो element हैं का valence electron पता होना चाहिए, so carbon का valence electron क्या होता है, so carbon group 14 में आता है, तो इसका valence electron होता है 4, so 4 plus oxygen का valence electron 6, यहाँ पर oxygen के 2 atom है, so into 2, then divide करेंगे, अभी valence electron हमने find कर लिया element का, अगर इस compound में hydrogen है, तो 2 से divide करेंगे, अगर hydrogen नहीं है, तो हम 8 से divide करेंगे, तो यहाँ पर hydrogen नहीं है, so इसे हम 8 से divide करेंगे, so यहाँ पर कितना आजाएगा, 6 to the 12, 12 plus 4 16, 16 divide by 8, so 8 to the 16, so यहाँ पर 2 आया है, so 2 के लिए hybridization क्या होता है, SP, यहाँ पर मैं आपको लिख के दे रहेती हूँ, total number 2 है, so hybridization होगा, SP, then 3 के लिए hybridization होता है, SP2, 4, SP3, 5, SP3D, 6, SP3D2, 7, SP3D3, alright, so यहाँ पर total number 2 आया है, so क्या रहेगा, SP, then 2nd compound ले लेते हैं, NH3, that is ammonia, so nitrogen का वैलेंस इलेक्टोन क्या होता है, 5, plus hydrogen का वैलेंस से लेकर होता है, 1, और यहाँ पर hydrogen के 3 atom है, so 1 into 3, अब यहाँ पर देखें, इस compound में hydrogen भी है, so hydrogen है, तो divide करेंगे हम 2 से, so यहाँ पर आजाएगा 8 divided by 2, so 2 forza 8, तो total number यहाँ पर आया है 4, so 4 के लिए hybridization क्या होता है, SP3, then third example ले लेते हैं, NH4 plus, so nitrogen का वैलेंस इलेक्टोन होता है, 5, plus hydrogen का वैलेंस इलेक्टोन होता है, 1, hydrogen के 4 atom है, so 1 into 4, अब यहाँ पर देखें, charge है, ठीक है, plus charge है, plus कुछ भी नहीं है मतलब 1, so plus 1 है, so यहाँ पर हम लिखेंगे इसका opposite, that is minus 1, अभी इसमें hydrogen present है, तो 2 से divide करेंगे इसे, so यहाँ पर आजाएगा 8 by 2, 4, total number यहाँ पर कितना मिला है 4, so 4 के लिए यह होगा SP3, then fourth compound ले लेते है, SO4 minus 2, so sulfur, sulfur का valence electron होता है 6, plus oxygen का 6, अभी oxygen का 4 atom है, so into 4 हो जाएगा, then यहाँ पर minus 2 है, so यहाँ पर plus 2 आजाएगा, divided by 8, so यहाँ पर आजाएगा 32 by 8, so 8 force the 32, so 4 के लिए hybridization क्या होता है, SP3, then fifth example ले लेते है, SF4, so sulfur, sulfur का valence electron होता है 6, plus fluorine का valence electron होता है 7, then fluorine के 4 atom है, so into 4, divide by 8, so यहाँ पर आजाएगा 34 by 8, अभी इसे divide करते हैं, so 8 बन जा 8, 8 force the 32, so यहाँ पर 4, okay, 8 force the 32, then remainder कितना बचेगा, remainder बचेगा 2, so 2, अभी यह 2 remainder में आया है, ठीक है, तो जब यहाँ पर क्या था, जब remainder बचता है, जो भी remainder बचेगा, उसे 2 से divide करेंगे, तो यहाँ पर remainder 2 बचा है, तो हमने 2 लिखा, अभी इसे 2 से divide कर देंगे, तो क्या आजाएगा, 2 बचा 2, so 4 प्लस 1, इतना मिला है यहाँ पर, 5, टोटल नमबर 5 मिला, so 5 के लिए hybridization होता है, SP3D, SP3D, alright, then next example ले लेते हैं, इसे solve करते हैं, so xenon, xenon का valence electron क्या होता है, यह जो xenon element है, यह group 18 में आता है, तो इसका valence electron होता है, 8, प्लस oxygen का valence electron होता है, 6, 3 atom है oxygen के, so into 3, divide by 8, इतना जाएगा total, यहाँ पर 26, by 8, अब इसे cancel करेंगे, so 8 बचा 8, 8 रिजा 24, so quotient मिला है 3, remainder कितना बचा है यहाँ, 26 minus 24, so यहाँ आपर आजाएगा 2, so remainder 2 बचा है, so जो भी remainder बचा है, उसे हम 2 से divide कर देते हैं, so 2 1s are 2, so 3 plus 1 is equal to 4, so total number 4 मिला है, so hybridization क्या होगा, SP3, SP3, alright, then next 7th compound ले लेते हम, XEOF4, इसे solve करते हैं, Xenon, valence electron होता है 8, plus oxygen 6, fluorine 7, fluorine के 4 atom है, so into 4, divide by 8, so यहाँ पर आजाएगा, 42 by 8, so 8 बचा है 8, 8 फाइजा 40, so यहाँ पर quotient मिला है, 5 plus, remainder कितना बचा, 42 minus 40, remainder बचा है 2, so इस remainder को हम डिवाइड करेंगे 2 से, so 2 बचा है 2, अब जो भी बचा हुसे आड कर देते हैं, 5 plus 1, 6, so 6 के लिए hybridization क्या होता है, SP3D2, SP3D2, so इस तरीके से आप किसी भी compound का hybridization निकाल सकते हो, चलिए, जो 8 वाला compound है, वो आपके लिए है, आप इसे solve करके बताएए कि इसका hybridization क्या होगा, XeO2F2,